नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी के द्वारा लगातार फ़ोन के माध्यम से एक ही प्रश्न बार बार पूछा जा रहा है कि नियुक्ति पत्र दो तारीख को जो दिया जाएगा उसमें विद्यालय का नाम अंकित होगा कि नहीं। यदि विद्यालय का नाम अंकित नहीं होगा तो दो तारीख के बाद हम लोग क्या करेंगे। दूसरा प्रश्न आप सभी के द्वारा ये पूछा जा रहा है कि नियोजित शिक्षकों को जो राज्य कर्मी का दर्जा की बात आ रही है सामने कि bpsc के माध्यम से जो बहाली की प्रक्रिया चल रही है और जो भी नियोजित शिक्षक इसमें पास कर रहे हैं या मेरिट लिस्ट में हैं, उनको नई सीट से कोई लेना देना नहीं है। तो क्या अब तो मेरिट लिस्ट प्रकाशित भी कर दिया गया है और उसमें जितने भी नियोजित शिक्षक सेलेक्ट हुए हैं तो उनका अब क्या होगा। तीसरा प्रश्न आपका ये है कि कट ऑफ के साथ में जो है दूसरी लिस्ट कब आएगी, यानी कि वेटिंग लिस्ट कब आएगी। तो इस पर पर्दा उठाना जरूरी है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ये बिहार है। बिहार में जब तक आप एक्टिव नहीं रहेंगे आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है। मैं यदि नियोजित शिक्षक की बात करूं सबसे पहले, तो सरकार यदि इस प्रकार की फैसला ले रही है तो बहुत ही सराहनीय है बिहार के तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए, क्योंकि नियोजित शिक्षक बहुत सारे सीट जो है वो ले रहे हैं और इससे क्या हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने वाले साथी भी हमारे बिहार शिक्षक बहाली 2023 जो bpsc के माध्यम से चल रही है उससे वंचित हो रहे हैं। वो कहीं से भी उचित नहीं है, क्योंकि नियोजित शिक्षक जहां पर हैं वहीं पर उनको राज्यकर्मी बनाया जाए, इसको लेकर के तमाम जो है वो तैयारियां हो रही है। आगे आप सभी का प्रश्न है कि वेटिंग लिस्ट कब तक आएगा। देखिए, वेटिंग लिस्ट जब तक नहीं आएगा जब तक ये जितने भी हमारे साथी अभी चयनित हुए हैं और काउंसलिंग करवाए हैं उनका नियुक्ति पत्र का वितरण नहीं हो जाता है, क्योंकि नियुक्ति पत्र लेने के लिए सभी जाएंगे कि नहीं जाएंगे ये कहना अभी मुश्किल है, लेकिन तभी ये पता चलेगा कि नियुक्ति पत्र लेने के लिए नहीं आए तो अब इतनी सीट जो है वो बच गई। उस पर आकलन करके जैसे ही bpsc के अध्यक्ष महोदय जी ने बताया था कि हम उसके बाद जो है वो सीट का आकलन करेंगे और दूसरी लिस्ट भी जारी करेंगे, यदि उसके बाद भी फिर बचेंगे तो तीसरी भी जारी करेंगे। तो जारी होना चाहिए, जब तक सीट फुल नहीं हो जाता है तब तक ये प्रक्रिया जो है वो चलती रहनी चाहिए और ये जब ही चलेगी जब आप एक्टिव होंगे। जो भी साथी हमारे बॉर्डर पे हैं या दो तीन नंबर से कम रह गए हैं वो सचिवालय में जाकर के आवेदन जरूर दें और साथ में bpsc के ऑफिस भी जाएं, दोनों जगह जाएं, क्योंकि आपका जाना ही उनको एक्टिव करके रखेगा। यदि आप नहीं जाइएगा तो मंद पड़ जाएगा और आप समझ रहे हैं ये बिहार है, ठंडे बस्ते में चला जाएगा। दूसरी बात, नियोजित शिक्षकों को अपने ही सीट पे छोड़ा जाए, इसको लेकर के हम लोग लगातार जो है वो प्रयास कर रहे हैं और उस पर हम हमको सफलता भी मिल रही है, ये बात आप सभी देख रहे होंगे। उसके बाद आप कह रहे हैं कि आपको जो प्रोविजनल नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, क्या उसके बाद आप घर बैठिएगा? हमें तो यही लग रहा है कि उसके बाद घर ही बैठना पड़ेगा, लेकिन घर बैठना हम सभी को उचित नहीं है। जिनको नियुक्ति पत्र मिल गया उनको जल्द से जल्द विद्यालय मिलनी चाहिए।